jai shree mahakaal, जय माता रानी की। आप सभी का माता रानी कल्याण करे और आप सभी को सुखी रखे। बात करते हैं एक विशेष मंत्र की, जिस मंत्र की साधना करने से कई सारी शक्तियों को आप सिद्ध कर सकते हैं, जो कि विशेषकर काले जादू से संबंधित होती हैं, जिसमें भूतनी प्रेतनी ऐसी शक्तियाँ होती है, पिशाच पिशाचनी ऐसी बहुत सारी शक्तियाँ होती हैं जो कि नेगेटिव एनर्जी से संबंधित होती है। विशेषकर अगर उन शक्तियों को आप बुलाना चाहते हो तो एक ऐसा आपको एक विशेष परसेंट मतलब आपको मंत्र बता रहे हैं जो कि बहुत ही उग्र है। इस मंत्र को आपको कम से कम 21 दिवस तक इसकी साधना करनी है और रोजाना ही 21 माला जप करना है। ये एक सामान्य विधि है। इस विधि से आप किसी भी शक्ति को अगर बुलाना चाहेंगे तो वो भी आ जाएगी। जैसे आप किसी चुड़ैल को बुलाना चाहते हैं या किसी पिशाचनी को या किसी भी yakshini को, yogini को, अगर आप इसकी साधना करते हैं तो उसको बुला सकते हैं। बिना साधना के, बिना इसकी जप क्रिया के आप कोई नहीं कर सकते, किसी प्रकार का कुछ भी नहीं कर सकते। तो आपको करना क्या है, इस मंत्र का आपको जप करना है और जब भी करना है आपको खाने पीने के बाद में जब थोड़ा बहुत कुछ भी खाते हैं तो आपको जब तक, दूसरी बात यह कि जब तक ये साधना चलती है तो उस समय आपको किसी प्रकार की कोई विशेष साफ सफाई नहीं रखनी है, नहीं रखनी है, ध्यान रखना, नहीं रखनी है। मैं रखने का नहीं बोल रहा हूँ, नहीं रखनी है। जैसे आप खाना खा रहे हैं तो आपको कोई भी दातुन वगैरह ब्रश वगैरह नहीं करना है। आपको कपड़े वगैरह अपने हिसाब से ही ऐसे ही गंदे पहनने, और हो सकता है तो आपको साधना के समय नहाना धोना भी 21 दिवस तक नहीं है। आप ये साधना कीजिएगा। ये साधना करेंगे तब आपको एक, जैसे ब्लैक मैजिक कैसे आप करते हैं, आपने देखा होगा बहुत से लोग होते हैं उनके पास में शक्तियाँ होती है जो एक पल में नज़र के सामने कुछ से कुछ कर देते हैं। तो ये एक ऐसी ही शक्तियों की मायावी कड़ी है जिसका ये विशेष मंत्र है। इसको करने के बाद में ये शक्तियाँ प्राप्त होती हैं। इसका मंत्र सुन लीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। मंत्र सुनिएगा। ओम नमो उच्चित चांडालिनी वागवादिनी राजमोहिनी प्रजामोहिनी स्त्री मोहिनी आन आत ये वे वायु उच्चित चांडालिनी सत्यवादिनी की शक्ति कुरुष्वा। ये एक सामान्य मंत्र है जो कि आप वीडियो रोक के आराम से इसको लिख सकते हैं और उसके बाद में ये साधना कीजिएगा। और इसकी सामान्य पूजा पाठ आपको काम में लेना है जो कि आपको मैंने बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। jai shree mahakaal.